हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करते हैं आप सभी का अपने YouTube channel study our life में। तो फ्रेंड्स, आज आप हमारे सामने EduTeria का करंट अफेयर का बुक देख रहे होंगे, जो कि वार्षिकी है 2022 का, और सोच रहे होंगे कि आज हम करंट अफेयर करने वाले हैं फिर से, तो नहीं, कोई करंट अफेयर आज आपका नहीं होने वाला है। आज एक छोटा सा हम वीडियो लेके आए हैं, जो कि दिल से हम धन्यवाद कहना चाहते हैं अपने प्यारे प्रवीण सर को, जो कि इतना अच्छा कंटेंट इस बुक में हम लोगों को प्रोवाइड करवाते हैं, जो कि डायरेक्ट हमारे एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट होता है और डायरेक्ट हमारे एग्ज़ाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज मैं इसी चीज़ के लिए आप लोगों के सामने इस बुक को लेके आई हूँ। तो मैं बस एक नज़र आप लोगों को दिखाना चाहती हूँ कि कितने सारा प्रश्न जो है यहाँ से आपको देखने को मिला है। टोटल 24 या 25 क्वेश्चन जो है लगभग आपका इस करंट अफेयर के बुक से, और प्लस इसके साथ बिहार स्पेशल जो EduTeria का आया है करंट अफेयर, मैं आपको कवर पेज उसे भी दिखाती हूँ। तो ये रहा आपका बिहार स्पेशल करंट अफेयर, जिस दोनों बुक से जो है आपका करंट अफेयर यानी कि 20-22 करंट अफेयर लगभग आया है, जो पूछा गया था, जो आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत मायने रखता है। ठीक है, तो मैं आप लोगों को हमेशा बोलती हूँ कि EduTeria का करंट अफेयर वेस्ट होता है, तो बहुत सारे कमेंट आते हैं मुझे कि मैम स्पीडी करवाइए, स्पीडी करवाइए। तो आप देख सकते हैं कि कितना फ़र्क है इस बुक में। स्पीडी में क्या है कि पूरा पूरा करंट अफेयर भरा पड़ा रहता है, किसको पढ़ना है किसको छोड़ना है समझ में नहीं आता है, है ना। लेकिन लास्ट टाइम अगर आपका एग्ज़ाम हो, और हमें मुझे लगता है ना कि जितना भी एग्ज़ाम अगर होता है तो कोई भी एग्ज़ाम होने से पहले सर एक बार करंट अफेयर का बुक ज़रूर लेके आते हैं मार्केट में, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है। वैसे डेली आप लोग करंट अफेयर कवर करते ही होंगे, लेकिन अगर एग्ज़ाम के टाइम में अगर आप लोग इस बुक को अगर पढ़ के जाते हैं ना, तो मैं इतना आप लोगों को ज़रूर बोल सकती हूँ कि करंट अफेयर का एक भी प्रश्न आप लोगों से नहीं छूटेगा। इसमें सारा वो कंटेंट होता है जो एग्ज़ाम बेसिस से अच्छा होता है, एग्ज़ाम बेसिस से बेस्ट होता है, जिसमें एग्ज़ाम एग्ज़ाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज हम इसे आप लोगों को दिखाने वाले हैं कि देखिए पेज नंबर के साथ हम आपको दिखाएंगे कि कौन से चैप्टर से कौन से पेज नंबर से आपका प्रश्न पूछा गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। रहा है 2020-21 में देख सकते हैं आप लोग, ये करंट अफेयर का जो बुक है उसमें दिया हुआ ये प्रश्न, पेज नंबर आप लोग देख के मिला लीजिएगा, 16 पेज नंबर है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं Bihar current अफेयर का बुक में इसे देखिएगा, EduTeria का जो Bihar current अफेयर का बुक है इसमें पेज नंबर आप लोग देखिएगा, पेज नंबर पेज नंबर यहाँ पे नहीं शो कर रहा है, बस आप लोग जाके देखिएगा, उसमें आपको नगर निकाय ये दिख रहा होगा ना, नगर निगम वाला बजट वाले में हो जाएगा होगा बिहार का आर्थिक बजट और सॉरी बिहार का बजट और आर्थिक सर्वेक्षण जो पेज होगा उसमें जाके देखिएगा, अध्याय 9 नगर विकास वाले में वो क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था कि कितना प्रतिशत रहा है शहरी, तो ये 15.3% ये प्रश्न आपसे भी पूछा गया है।
क्वेश्चन से आप लोग मैच करते जाइएगा, ठीक है। चलिए अगले पेज में देखते हैं, अगले पेज में कौन सा क्वेश्चन आया है। ये देखिए यहाँ पे ये क्वेश्चन जो है आपका सतत विकास लक्ष्य भारत सूचकांक 2020-21 में नीति आयोग जारी करता है। सबसे अंतिम स्थान बिहार का है बावन, केरल इसमें पहले स्थान पे है। स्कोर पूछा है 52 इसका स्कोर है बिहार का, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, ये आपका जो है भारत सरकार की विभिन्न रिपोर्ट या रैंकिंग में बिहार करंट अफेयर के बुक में देखने को मिलेगा। चैप्टर नंबर 11 में जाके देखिएगा। फिर आप आ जाइए बिहार करंट अफेयर में 28 बिहार आर्थिक सर्वेक्षण में। इसमें आप यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रश्न को, वर्ष 2019-20 में सबसे कम प्रति व्यक्ति जीएसडीपी वाला जिला शिवहर है, जो आप देख सकते हैं। यही प्रश्न आपसे पूछा भी गया था। जनगणना में आ जाइए तो सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि वाले तीन जिले मधेपुरा है, किशनगंज है और अररिया है। आपसे क्रम पूछा गया था, ये इसका करेक्ट आंसर था, देख सकते हैं यहाँ पे। इसके आगे आइएगा तो ये फिर आप देख सकते हैं यहाँ पे वन लाइनर वाले प्रश्न में, यहाँ पे देखिए आपसे पूछा गया था कि बिहार के बिहार के दरभंगा जिले में राज्य का पहला तैरता हुआ सोलर बिजली प्लांट शुरू किया गया है। तैरता पावर प्लांट दरभंगा जिले के कदीराबाद मोहल्ले के एक तालाब में बनाया गया है, जो कि मैं आप लोगों को बिहार करंट अफेयर करवाई हूँ EduTeria का, उसमें देखिएगा, उसमें दिया हुआ है, ठीक है। ये तो बिहार स्पेशल का बुक का पेज कवर पेज है। ये आप लोग इधर आइए, फिर यहाँ पे देखिए नवंबर 2022 में देखिएगा कि गंगा जल आपूर्ति योजना का पूर्व नाम गंगा उद्यम योजना था, जो कि 27 नवंबर को राजगीर में हुआ था। लेकिन आपसे प्रश्न पूछा गया है 28 वाला, तो 28 वाला याद रखिएगा बोध गया में शुरू हुआ था, इसलिए बोध गया इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आपसे प्रश्न 28 वाला पूछा गया था, इसलिए आपका बोध गया वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद चलिए आगे देखते हैं, अगला प्रश्न आइए इधर, फिर नेक्स्ट पेज में देखिएगा। हाँ, यहाँ पे देख सकते हैं शिक्षा मंत्रालय के द्वारा जो जारी किया गया था, ये देख लीजिए पेज यहाँ पे नवंबर 2021 से नवंबर 2022 का जो आपका करंट अफेयर का बुक है उसमें आपको ये देखने को मिलेगा। योजना सॉरी युवा 2.0 योजना, जो कि 30 वर्ष से कम आयु के युवा लेखकों को प्रोत्साहन एवं परामर्श प्रदान करना है इसका उद्देश्य, ये आपसे पूछा गया था किसके द्वारा जारी किया गया। उसके बाद देखिए यहाँ पे नेक्स्ट पेज में आइए, राष्ट्रीय घटनाक्रम करंट अफेयर के बुक में देखिएगा, आपको दिखेगा ये वाला प्रश्न कि गैस मूल्य के निर्धारण के लिए गठित की गई समिति किरीट पोरख समिति ने, क्या था, किरीट पोरख समिति ने अपनी रिपोर्ट पेट्रोलियम मंत्रालय को सौंपी है। ये प्रश्न भी आपसे पूछा गया है। उसके अलावे आप आइए नेक्स्ट, नेक्स्ट आप देखेंगे यहाँ पे करंट अफेयर के बुक में ही कि बिहार के मुजफ्फरपुर जिले में स्थित लंगट सिंह कॉलेज को खगोलीय वेधशाला यूनेस्को का विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है। ये भी प्रश्न आपसे पूछा गया है अभी। उसके बाद नेक्स्ट देखिएगा, एक पुस्तक से प्रश्न पूछा गया था जो कि आपको करंट अफेयर के बुक में देखने को मिलेगा, बुकर पुरस्कार सेहान करुणा तालिका, जो कि एक श्रीलंकाई लेखक हैं, जिनकी उपन्यास the seven moons of Maali Almeida के लिए दिया गया था। ये भी याद रखिएगा, ये प्रश्न आपसे पूछा गया है।
और नेक्स्ट देखिएगा, एक प्रश्न यहाँ पे आपको इस करंट अफेयर के बुक से ही मिलेगा, जो कि आपका दिया हुआ है 30 सितंबर से 2 अक्टूबर तक महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा पोषण उत्सव का आयोजन किया गया और इसका उद्देश्य पूछा गया था कि कुपोषण को दूर करने तथा बच्चों एवं महिलाओं को बेहतर स्वास्थ्य सुविधा के लिए एक मंच के रूप में कार्य करना। यही प्रश्न आपसे पूछा गया था। नेक्स्ट आप देखिएगा करंट अफेयर के बुक में ही, जो कि भारत सरकार की प्रमुख रिपोर्ट 31 चैप्टर में होगा। ये था आपका कि स्वच्छ भारत मिशन शहरी 2.0 के तहत कचरा मुक्त शहरों का स्टार रेटिंग में सात स्टार, पाँच स्टार, तीन स्टार रेटेड शहरी की घोषणा की गई है, जिसमें सात स्टार के तहत एकमात्र शहर इंदौर को चुना गया है। सूरत, भोपाल, मैसूर, नवी मुंबई, विशाखापत्तनम और तिरुपति को फाइव स्टार कचरा मुक्त प्रमाण पत्र प्राप्त किया गया था। ये भी प्रश्न आपसे पूछा गया है। चलिए नेक्स्ट पेज देखिएगा। नेक्स्ट पेज में यहाँ पे यहाँ पे ऑब्जेक्टिव प्रश्न आ जाइए। आप लोग देख चुके हैं लंगट सिंह कॉलेज वाला, मुजफ्फरपुर इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद चलिए अगला पेज आइए, आप ऑब्जेक्टिव में देखते हैं। ऑब्जेक्टिव में यहाँ देख सकते हैं आप लोग कि जून 2022 में स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया द्वारा राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण के पांचवें दौर की राष्ट्रीय रिपोर्ट जारी की गई। इसके संबंध में कौन सा कथन सत्य है? और ये प्रश्न आपसे पूछा गया। बिहार में लिंगानुपात दस सौ बासठ से बढ़कर दस सौ नब्बे हो गई, ये भी प्रश्न आपसे पूछा गया था। नेक्स्ट पेज में करंट अफेयर का रक्षा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी में देखिएगा तो अमेरिका के कैलिफोर्निया स्थित लॉरेंस लिवरमोर नेशनल लेबोरेटरी के शोधकर्ताओं ने हाल ही में एक ऐतिहासिक परमाणु संलयन सफलता की घोषणा की है। ये भी प्रश्न आपका आया हुआ था अभी। और फिर यहाँ पे आप लोग बिहार करंट अफेयर के ऑब्जेक्टिव में जाके देखिएगा तो छः नंबर प्रश्न आपको देखने को मिलेगा, जो कि प्रैक्टिस सेट आपका तीन में, प्रैक्टिस सेट तीन का छः नंबर प्रश्न है। हाल ही में सरकार ने मिथिला के निम्नलिखित किस उत्पाद को भौगोलिक सांकेतिक जीआई टैग प्रदान किया है? तो तुरंत अभी मिथिला मखाना को दिया गया है। उसके बाद बात करते हैं, फिर आइएगा करंट अफेयर के बुक में अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम में नवंबर 2022 में आपको प्रश्न देखने को मिलेगा कि हाल ही में जो कोलिंस डिक्शनरी के द्वारा पैरमे सॉरी हाँ परमा क्राइसिस परमा क्राइसिस वर्ड को वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया गया था कोलिंस डिक्शनरी के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट पेज में भी आइएगा करंट अफेयर में तो नवंबर 2022 में ही हवाई द्वीप में स्थित दुनिया के सबसे सक्रिय ज्वालामुखी मोना लिया को चालीस वर्ष के बाद ज्वालामुखी विस्फोट हुआ है, ये भी प्रश्न आपसे भी पूछा गया था, ज्वालामुखी का नाम पूछा गया था। नेक्स्ट आप आइएगा रक्षा विज्ञान प्रौद्योगिकी में ही करंट अफेयर के बुक में, तो राष्ट्रीय द्रौपदी मुर्मू ने आईआईटी गुवाहाटी में परम कमरूप सुपर कंप्यूटर का उद्घाटन किया है, ये भी प्रश्न आपसे पूछा गया है। उसके बाद नेक्स्ट पेज में आइएगा तो निवेशक दीदी पहल इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक द्वारा जम्मू कश्मीर में लॉन्च किया गया है, ये प्रश्न आपसे पूछा गया करंट अफेयर से। फिर आपका एक पूछा गया था कि प्रधानमंत्री मोदी ने अरुणाचल प्रदेश के पहले ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट डोनी पोलो एयरपोर्ट का उद्घाटन किया है, ये पूछा गया था आपसे अरुणाचल प्रदेश में कि डोनी पोलो एयरपोर्ट कहाँ पे है, तो अरुणाचल प्रदेश इसका करेक्ट आंसर था।
तो आपने ये देखा कि टोटल आपका जो यहाँ पे बाईस तेईस जो भी प्रश्न थे वो सारे आप आप लोगों ने देख लिया। अब मैं आप लोगों से ये कहना चाहती हूँ कि आप लोगों को अब पता चल गया होगा कि इस, ये करंट अफेयर आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो रियली ये करंट अफेयर का कंटेंट जो होता है बहुत ही बेस्ट होता है। फिर से एक बार हम प्रवीण सर को दिल से धन्यवाद बोलना चाहते हैं और आप लोगों से भी हम रिक्वेस्ट करते हैं कि सर को एक बार आप लोग भी धन्यवाद ज़रूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा इनके लिए, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।